नमस्कार जी।
नमस्कार सर जी।
क्या नाम है जी आपका?
ज्योति पटेल।
कहाँ से आए हैं?
मैं इंदौर M.P. से आई हूँ।
बहन जी, Sant rampal ji महाराज से आपने नाम दीक्षा कब ली?
मैंने Sant rampal ji महाराज जी से नाम दीक्षा चौबीस नवंबर 2011 को ली है।
Sant rampal ji महाराज से नाम दीक्षा लेने से पहले क्या आप कोई भक्ति साधना भी करते थे?
जी सर जी, मैं इसके पहले, शादी से पहले ही मैं सभी गुरुओं के सत्संगों में जाया करती थी। वैसे पूजा पर तो मुझे विश्वास नहीं था जो कंकु चावल से करते हैं। मुझे ये पता था कि गुरु गोविंद दो खड़े काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने जिन गोविंदिया मिलाए। तो कृष्ण जी मेरे इष्ट थे, तो इस कारण से वो गोविंद मेरे दिमाग में रहते थे, इस कारण से मैं गुरु की तलाश में रहती थी। और हमारे घर के पीछे सिंधी कॉलोनी थी, वहाँ धन निराकारिका जी का सत्संग होता था, baba hardev singh जी का, तो मैं उसमें भी जाती थी, radha swami के सत्संगों में भी जाती थी, brahma kumari के सत्संगों में भी जाती थी और आर्य समाजियों के सत्संग में भी जाती थी। और हमारे घर के साइड में gayatri parivar से जुड़ा हुआ एक परिवार था, तो पाँच साल में उनके साथ दीप यज्ञ हवन जहाँ जो भी होता था उसमें मैं जाती थी।
आपने बहुत सारे गुरु गिनाए जिनके पास आप सत्संग में जाते थे, तो क्या वहाँ आपने किसी से नाम उपदेश भी लिया था?
नहीं, मैंने किसी से नाम उपदेश नहीं लिया, और नाम उपदेश इसलिए नहीं लिया क्योंकि मैं संतुष्ट नहीं थी तब तक कि ये जो बता रहे हैं इसमें मुझे ऐसा लगता था कि थोड़ा-थोड़ा सबके पास है पर पूरा एक के पास नहीं है।
बहन जी, आपने बताया कि पहले आप nirankari मिशन के सत्संग भी सुनती थी, radha swami ब्यास के सत्संग भी आपने सुने तथा अन्य धर्म गुरुओं के सत्संग भी सुने, लेकिन फिर भी आपको वहाँ पर यह विश्वास नहीं हुआ कि वहाँ पर कुछ संपूर्ण है, इसलिए आपने वहाँ से नाम दीक्षा नहीं ली। फिर Sant rampal ji के पास आपको ऐसा क्या मिला, ऐसी क्या चीज़ थी जिसने संपूर्ण आपके लिए बना दिया और आपने वहाँ से नाम दीक्षा ले ली?
ये सब गुरुओं के पास तो मैं शादी से पहले गई थी, पर जब मेरी शादी हुई उसके बाद एक कंडीशन ऐसी आ गई कि मैं अध्यात्म से दूर हो गई। घर परिवार में मैं बीमार रहने लगी और बीमारियों के चलते आर्थिक कंडीशन भी हमारी ख़राब हो गई थी, और इस कारण से पंडितों के पास भी फिर परिवार वाले ले जाने लगे। जैसे मेरे पति न चाहते हुए भी सोचा कि शायद यहाँ जाए तो कुछ लाभ हो जाए, ज्योतिषियों के पास, तांत्रिकों के पास, पर वहाँ से भी कुछ हासिल नहीं हुआ। जब मेरी शादी हुई उसके दो महीने बाद ही मुझे पीलिया हो गया था, और पीलिया इतना ज़्यादा हो गया था वो लीवर पे आ गया था। मेरा लीवर इतना कमज़ोर हो गया था कि मैं जो घर में नल आते थे उनका अगर मैं पानी पी लेती थी दो दिन तो मुझे एडमिट करना पड़ता था, इसलिए घर में आरओ भी लगाना पड़ा था। और डकार इतनी ज़्यादा आती थी कि मैं परिवार में किसी के बीच में बैठ नहीं पाती थी, जैसे कोई भूत लगा हो और बोल रहा हो, इस तरीके से डकारें आती थी। उसके बाद मेरी बिटिया दो महीने की थी और तब से मुझे कमर दर्द हुआ था, वो इतना ज़्यादा था कि मैं पाँच छः किलो भी वज़न नहीं उठा सकती थी। अपनी बेटी को जब मुझे दूध पिलाना रहता था तो एक तकिया पैरों के नीचे, एक पैरों के ऊपर और एक पीठ के पीछे लगाना पड़ता था। और जब मैं उसको दूध पिला पाती थी, वो इतनी छोटी थी कि मैं उसको गोदी में लेने के लिए तरसती थी। तो मैं पाँच छः किलो वज़न भी नहीं उठा पाती थी। और मैं जो मेरे घर में नल का पानी आता था बोरिंग का, मैं वो नहीं पी पाती थी। रात को आठ बजे के बाद मैं खाना नहीं खा सकती थी, सिर्फ दो रोटी ही खाती थी। अगर वो दो रोटी खाने में मुझे आठ के पहले नहीं खाई, आठ के बाद हो गए पंद्रह बीस मिनट, आधा घंटा भी ऊपर हो गया तो मुझे उल्टियाँ शुरू हो जाती थी। मेरी रीढ़ की हड्डी में प्रॉब्लम हो गई थी, उसमें मुझे इतना दर्द होता था कि मैं थोड़ा सा भी झुकने में भी प्रॉब्लम होती थी, कोई वजन नहीं उठा पाती थी। और एज भी मेरी सिर्फ ट्वेंटी फाइव ईयर ही थी, पूरा जीवन था, जीवन ऐसा लगता था जैसे नरक हो गया है। फिर पास में साईं मंदिर था तो टहलने के हिसाब से मैं वहाँ जाती थी। तो वहाँ जब मैं जाती थी तो वो sai baba की जो मूर्ति थी वो ऊपर उंगली बताते थे कि सबका मालिक एक। जब मैं उस मंदिर का चक्कर लगाती थी तो वहाँ पीछे ओम बना हुआ था, तो उस ओम से मैं अट्रैक्ट होती थी। मैं उस ओम के ऊपर मैं सिर रखकर मैं sai baba से ये कहती थी कि आप बोलते हो कि सबका मालिक एक और ऊपर उंगली बताते हो, तो वो ऊपर जो मालिक है वो कौन है, मुझे ये जानना है। और इस ओम का क्या राज है, इस ब्रह्मांड का क्या राज है, मुझे ये जानना है। बस मैं इतनी प्रेयर करके घर वापस आ जाती थी। फिर भी ज्योतिषियों के पास जाती थी, कोई कहीं से लाभ नहीं होता था। सभी डॉक्टरों को बताते थे, फिर भी कोई लाभ नहीं होता था। पर हमारे जो पड़ोसी हैं वो राजस्थान के रहने वाले हैं, वो Sant rampal ji महाराज के शिष्य थे, मांगीलाल जी चौहान और उनकी वाइफ लीला जी। तो लीला जी ने मुझे एक बुक दी, ज्ञान गंगा। वो ज्ञान गंगा बुक के मैंने सात पेज ही पढ़े थे। इससे पहले क्या होता था कि मुझे भूत बाधाएं भी थी। जब रात को मैं सोती थी तो पाँच छः जन मुझे ऐसा लगता था मेरे पलंग के आसपास आके खड़े हो जाते हैं, पर मैं मुझे महसूस होता था। और मैं घर में किसी को बताती थी तो सब कहते थे तुम्हारे दिमाग का वहम है। तो मैंने सोचा ये घर में भी कोई ध्यान नहीं दे रहा है और इनको बताओ, दिन में काम करो रात में जागो, तो ऐसे में तो सही में मेरी तबीयत और ज़्यादा ख़राब हो जाएगी। पर जब वो ज्ञान गंगा बुक मैंने पढ़ी, उसमें सिर्फ सात पेज ही पढ़े थे कि मुझे इतनी अच्छी नींद आई जैसे एक बच्चा अपनी माँ की गोदी में सोता है बेफिक्र होके। तो मैंने सोचा कि जब इस बुक में इतना पावर है तो जिन्होंने इस बुक को लिखा होगा उनमें कितना पावर होगा। ये सोच करके फिर मैंने उनसे कहा कि आप मुझे गुरुजी Sant rampal ji महाराज की कोई एक कैसेट ला के देना, क्योंकि मैं बुक पढ़ नहीं पाती हूँ, मेरे ऊपर वर्कलोड ज़्यादा है घर का। तो उन्होंने मुझे सबसे पहली कैसेट ला के दी, radha swami से जो ज्ञान चर्चा हो रही थी वो वाली, क्योंकि नवंबर में मुझे उन्होंने ये कैसेट ला के दी थी फर्स्ट वीक में। और मैं जनवरी में 2012 में radha swami जी का यहाँ सत्संग होता है तो मैं नाम लेने ही वाली थी, क्योंकि गुरुओं की तलाश में मैं थक गई थी। पर मैंने सोचा था कि अब क्यों ना अब पस्त हो गई हूँ, तो अब मैं लास्ट में परिवार के सभी 200 सदस्य radha swami से नाम ले रखे हैं तो मैं भी अब ले लूँगी। तो उससे पहले ही Sant rampal ji महाराज की दया हो गई मेरे ऊपर और मुझे वो कैसेट मिल गई। मैंने वो कैसेट में ढाई घंटे का सत्संग था, मैंने लगातार सुना। उसमें Sant rampal ji महाराज radha swami की ही बुकों में से खोल खोल कर बता रहे थे, पढ़ कर बता रहे थे, बिल्कुल उंगली रख कर यूँ बता रहे थे कि ये जो radha swami पंथ है इसमें ये जो नाम है ये काल के हैं और जो काल की भक्ति करते हैं वो काल के मुँह में ही जाएंगे, उनको कभी सुख हो ही नहीं सकता।
तो ये जब मैंने देखा, उसी दिन मैंने अंतर मन से प्रार्थना कर ली कि बस यही मेरे गुरु हैं और भविष्य में जब भी मैं नाम लूँगी मैं इन्हीं से लूँगी। मेरी कोई उम्मीद नहीं थी कि मुझे घर से कोई भेजेगा अजनबियों के साथ, घर की बहू और अकेले मुझे कैसे भेजते, पर परमात्मा जी की दया से मेरी कुछ सहेलियां तैयार हुई। उसमें से एक मेरी रिश्ते में ननंद भी लगती है और बहुत एज में बड़ी थी, तो उनके ऊपर भी दया हुई। फिर ऐसे मेरे परिवार वाले राजी हो गए और उनके साथ मुझे पंद्रह दिन के बाद ही आश्रम भेज दिया, सतलोक आश्रम बरवाला। पर जब मैं गई तो मैंने सोचा एक बार मैं घूम कर आऊँगी, फिर उसके बाद दोबारा जाऊँगी तब नाम लूँगी। पर जब मैं आश्रम में मैंने एंट्री ली तब मुझे ऐसा लगा कि अगर कल को ये मेरी श्वासें ही नहीं रही तो मैं दोबारा कैसे आऊँगी, क्यों ना आई हूँ तो मैं अभी नाम ले लूँ। तो बस मैं गई और दूसरे दिन मैंने Sant rampal ji महाराज जी से नाम ले लिया।
बहन जी, आपने बताया कि आपका जीवन नर्क जैसा हो गया था। उसके बाद आपने जब Sant rampal ji महाराज से नाम दीक्षा ली तो क्या आपको कोई लाभ भी प्राप्त हुए? क्या आपकी लाइफ में कोई चेंज आए?
जब Sant rampal ji महाराज जी से मैंने नाम लिया और जब मैं आश्रम से वापस रिटर्न घर आई तो मेरी बेटी जो पंद्रह सोलह किलो की थी उसको मैंने खुद अपनी गोदी में लिया, बैग अपना उठाया और मैं उसको ट्रेन में चढ़ी उतरी, मैं स्टेशन पे उसको लेके घूमी, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, कोई दर्द नहीं हुआ। और जब मैं घर आई तो जो हौदी रहती है जिसमें पीने का पानी आता है वो मैं नहीं भर पाती थी, पर उस दिन मैंने वो पंद्रह लीटर की केन अपने हाथों से उठाई, पर मुझे कोई दर्द नहीं हुआ उस दिन। और फिर मैं कपड़े धोए थे तो वो लेकर मैं छत पे गई। इस ना Sant rampal ji महाराज जी से नाम लेने से पहले मैं पंद्रह दिन तक छत पर नहीं जाती थी। मैं पंद्रह दिन में एक बार कपड़े इसलिए धोती थी कि एक ही दिन मुझे दर्द सहन करना पड़ेगा। पर Sant rampal ji महाराज जी से नाम लेने के बाद जब मैं वो कपड़े में ऊपर लेके गई मुझे कोई दर्द नहीं हुआ। Sant rampal ji महाराज की दया से मुझे वो आरओ का पानी भी नहीं पीना पड़ा। अपने घर में जो बोरिंग का पानी था वो मुझे सूट कर गया, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। और जब मैं वापस आई तो मेरा थोड़ा विरोध भी हुआ घर में कि अकेले नहीं जाना है, तो परिवार वालों ने साम दाम दंड भेद ऐसे हर तरह उन्होंने कोशिश करी मुझे ये भक्ति छुड़वाने की। तो मैंने उनसे कहा जब मैं आपको अपनी प्रॉब्लम बताती थी तो आप कहते थे कि तुम्हारे दिमाग का वहम है, पर अब मैं ये प्रॉब्लम का सॉल्व जब मैंने खुद ने खोज लिया है तो आप मेरा विरोध क्यों करते हो, मुझे जाने दिया करो। पहले भी तो आप डॉक्टरों के पास लेके जाते थे, वहाँ भी खर्चा लगता था। तो मैं मेरे पति से कहती थी कि आप खुद चलिए मेरे साथ Sant rampal ji महाराज के आश्रम में, आप देखिए, पर वो नहीं माने और उन्होंने मुझे भी मना कर दिया नहीं जाना है। तो उन्होंने एक ऑप्शन मेरे सामने रखा, मेरे पति ने ऑप्शन रखा कि या तो गुरुजी को छोड़ दो तुम्हारे Sant rampal ji महाराज को, या हमें छोड़ दो। तो हमने कहा वैसे भी मेरा जीवन तो नर्क ही था, यहाँ तो रहना था तो समय के पहले ही मैंने मर जाना था, पर मैं Sant rampal ji महाराज की भक्ति नहीं छोड़ूंगी, मैं परिवार छोड़ दूंगी, मैंने ये कह दिया। तो उन्हें लगा कि ये नहीं मानेगी, तो उन्होंने और दूसरे तरीके अपनाए जिससे मैं भक्ति छोड़ दूं। तो उन्होंने एक बार ऐसा कह दिया कि आप ट्रेन में जाती हो तो और जेंट्स भी जाते हैं पूरी ट्रेन में, कोई ऐसा साधन हो जिसमें सिर्फ लेडीज़ें ही जाएं।
तो मैंने सोचा कि ये तो मुझे ऐसा अभी तक कोई साधन नहीं बना है जिसमें सिर्फ लेडीज़ से ही जाए। ट्रेन में तो सभी जाते हैं, उनको हम किसी को मना नहीं कर सकते, बस में भी सभी जाते हैं, जेंट्स लेडीज़। अब मैं क्या करूं, ये मेरी भक्ति छुड़वा के ही रहेंगे। तो मैंने, और उससे पहले मेरा नाम भी खंड हो गया था, काल भगवान का अटैक उस टाइम पर मेरे ऊपर हुआ और गेहूं में कीड़े हो गए थे। तो मेरे पति दो दिन पहले ही सल्फास के इंजेक्शन लेकर आए थे, चार। जो भगत हैं, जो भक्ति करते हैं, उनको गुस्सा नहीं करना चाहिए। ये गलती हुई है मुझसे, मैं गुरुजी से माफ़ी चाहती हूँ, Sant rampal ji महाराज जी से, पर मेरा नाम खंड होने की वजह से ये हुआ था मेरे साथ। तो मैंने वो एक गुस्से में वो इंजेक्शन लिए और पी लिए कि अगर मोक्ष के लिए ये शरीर मिला है, अगर इस शरीर से मेरा मोक्ष ही नहीं होगा तो ये शरीर मेरे किसी काम का नहीं, और मैंने वो पी लिए। जब मेरे पति को पता चला आधे घंटे के बाद, तो वो मुझे यूनिक हॉस्पिटल लेके गए। तो यूनिक हॉस्पिटल में, वो इंदौर में ही है, दशहरा मैदान के सामने, तो जो वहाँ डॉक्टर थे उन्होंने कहा इसने जो लिया है वो सैंपल भी आप ले आइए। तो मेरे पति घर से वो सैंपल लेके आए। जब तक यूनिक हॉस्पिटल के डॉक्टरों ने मुझे चौथराम रेफ़र कर दिया था कि इसका इलाज यहाँ नहीं है, इसे चौथराम हॉस्पिटल ले जाओ। तो जब मुझे चौथराम हॉस्पिटल लेकर गए, उस टाइम तक मेरी शरीर की एनर्जी पूरी ख़त्म हो चुकी थी, आंखों के सामने अंधेरा छा गया था, पर मेरी जो चेतना थी वो ठीक थी। मैं मुझे मैं सबको सुन पा सुन रही थी वो क्या बातें कर रहे हैं क्या। जब मुझे चौथराम हॉस्पिटल के आईसीयू बेड पर ले गए, तब मैं मेरी आंखें बंद थी, तो मेरे बेड के साइड में ही डॉक्टर खड़े थे और मेरे पति खड़े थे। तो मेरे पति से कहा डॉक्टर ने कि दूसरी जो पॉइज़न है वो अगर एक लीटर भी कोई ले लेता है तो उसका तोड़ बना हुआ है, पर आपकी वाइफ ने जो पॉइज़न लिया है इसका इस पृथ्वी पर अभी तक कोई तोड़ नहीं बना है, इसका विदेशों में भी तोड़ नहीं है। तो अगर आप इसे विदेश ले जाओगे वहाँ भी इसका कोई तोड़ नहीं है, इसलिए आप इसका इलाज मत करवाओ, ये मरेगी ही मरेगी, ये हंड्रेड परसेंट डन है, आप इसका इलाज मत करवाओ, इसे कोई पैसा मत लगाओ, इसे आप घर ले जाओ। तो मेरे पति ने कहा कि वो जितनी देर जी रही है इतनी देर तो उसका इलाज कर दो, ये कहा। तो फिर डॉक्टरों ने मेरा इलाज शुरू किया। इस बीच में Sant rampal ji महाराज के पास प्रार्थना लगाई थी कुछ भगत भाइयों ने कि इंदौर से एक माई है, ऐसा हो गया है उनके साथ, पॉइजन ले लिया है। तो तब कबीर साहब का परमात्मा जी का प्रकट दिवस था, तब Sant rampal ji महाराज ने प्रार्थना का जवाब दिया कि बेटी को कुछ नहीं होगा, पर जो सतनामी है वो उसके पास रहें जिनको सतनाम मिला हुआ है। तो सतनाम में इतना पावर है कि काल उसके पास नहीं जाएगा। तो जो भगत थे वो बारी बारी से चौथराम हॉस्पिटल में आते थे और बैठकर सुमरण करते थे। तब फिर वापस गुरु Sant rampal ji महाराज के पास प्रार्थना लगाई कि आईसीयू में हमें नहीं जाने देते, तो Sant rampal ji महाराज का जवाब आया कि आप हॉस्पिटल के गेट पर बैठ कर कर लो। तो जब कोई सतनामी वहाँ नहीं रहता था तो मुझे आईसीयू में अंदर पता चल जाता था, क्योंकि अगर सब बिजी हैं, सबके छोटे छोटे बच्चे हैं, बारी बारी से रहते थे, किसी को अचानक काम आ जाए वो चले जाते थे। तो अंदर क्या होता था मेरे साथ कि मेरी छाती के ऊपर कोई आकर बैठ जाता था, तो मेरी घबरा कर नींद खुलती थी। फिर वहाँ जो गार्ड होता था मैं उसको बोलती थी कि सोलह नंबर से किसी को बुला दो, तो मेरे पति अंदर आते थे। फिर मैं उनसे कहती थी कि मुझे लगता है बाहर कोई भी भगत नहीं है Sant rampal ji महाराज का। तो वो बोलते थे हाँ वो थोड़े काम से बाहर गए हैं, तो फिर वो तुरंत फ़ोन करके उनको बुलाते थे। और इस बीच में मुझे एक गलत डोज भी दे दिया था डॉक्टरों ने अंदर, तो वो वहाँ पर जो काम करने वाले थे, सिस्टर थी, नर्स थे, वो सब घबरा रहे थे। और जब डॉक्टर आए अंदर, डॉक्टर का नाम पीयूष जोशी है जो मेरा इलाज कर रहे थे, तो उनसे बताया कि इसको जो नहीं चढ़ना था वो दवाई चढ़ गई है। तो डॉक्टर ने कहा कि वैसे भी ये मरने वाली है, टेंशन मत लो, पर बाहर पता मत होने देना, वैसे भी ये मरने वाली है, इसका टेंशन मत लो जो भी चढ़ गया है। उन्होंने कोई टेंशन नहीं लिया डॉक्टर ने। और वो जो पीयूष जोशी डॉक्टर थे वो दिन में दो बार आकर, मैं अगर नींद भी मुझे लग जाती थी तो मेरी पाँव पकड़कर यूँ हिलाते थे और कहते थे तुझे इस सृष्टि पर कोई नहीं बचा सकता। वो डॉक्टर मुझे दिन में दो बार ये याद दिला कर जाते थे कि सृष्टि पर मुझे कोई बचा नहीं सकता, क्योंकि उनको ये पता था कि मैं मरी हुई ही बाहर निकलूंगी तो बाहर किसी को पता नहीं चलेगा। पर जब सातवें दिन सब डॉक्टरों की टीम इकट्ठी हुई और मेरे पति को बुलाया और कहा, सात डॉक्टर थे, उन्होंने कहा कि अब पंद्रह मिनट के बाद आपकी पत्नी का लीवर फट जाएगा, क्योंकि इसके लिए हार्ट पूरा ख़राब हो चुका है, फेल हो चुका है इसका हार्ट, इसका किडनियाँ ख़राब हो गई हैं, इसके फेफड़े भी ख़त्म हो गए हैं और इसका लीवर है अब पंद्रह मिनट में वो भी फट जाएगा, अब ये पंद्रह मिनट बाद मर जाएगी, इस अब आप इसे वापस ले जाने की तैयारी करो। तो उस टाइम पर मेरे पति ने कहा अचानक से रोते हुए कि शायद अब इसके गुरुजी Sant rampal ji महाराज ही इसे बचा सके। तब उन्होंने ये कहा और गुरुजी के पास फिर प्रार्थना लगी तो Sant rampal ji महाराज के पास वहाँ सतलोक आश्रम बरवाला में जो एक नीलेश भगत जी थे वो पुस्तकालय में सेवा करते थे, उनके पास फ़ोन गया, उनसे सारी बात बताई कि डॉक्टरों ने ऐसा ऐसा बोल दिया है, पंद्रह मिनट बाद ये मर जाएगी। तो नीलेश भगत जी Sant rampal ji महाराज जी के पास गए प्रार्थना लेकर और Sant rampal ji महाराज से कहा, तो Sant rampal ji महाराज ने कहा कि काल ने जो करना था वो कर चुका, अब बेटी के पास मैं खुद जाता हूँ, आधे घंटे के बाद तुम हॉस्पिटल में फ़ोन लगाकर पूछ लेना। और सर जी ये वो चमत्कार हुआ जो डॉक्टर ने सब ने मना कर दिया था कि पंद्रह मिनट में मैं मरने वाली हूँ, उसी टाइम मेरी वापस जांच हुई और जो रिपोर्ट आई आधे घंटे में वो मेरी सही आई।
तब डॉक्टरों ने कहा कि ये चौथराम हॉस्पिटल बना है तब से अभी तक का ये पहला केस है जो ये पॉइज़न वाला ठीक हुआ है। और जब मेरी छुट्टी हुई वहाँ से तो डॉक्टरों ने कहा था कि पता नहीं कैसे बच गई है, पर अगर बच गई है तो इसके लिए कुछ नियम हैं वो इसने फॉलो करने हैं कि छः महीने तो इसको इंदौर सिटी से बाहर नहीं जाना है, क्योंकि ये पॉइज़न बाद में भी असर कर सकता है। और इसने छः महीने तक तो ये बिस्तर पे ही रहेगी, तीन महीने तक ये इसको सिटी से बाहर नहीं जाना है। और अगर ये बच भी गई है तो एक लकवा वाला कैसा रहता है वैसा इसका जीवन रहेगा। तो मैंने कहा मुझे बचाने वाले मेरे Sant rampal ji महाराज हैं, अगर उनकी दया है तो वो मुझे तुरंत आश्रम में बुलाएंगे। और Sant rampal ji महाराज ने ये बोल भी दिया था प्रार्थना में कि जैसे ही हॉस्पिटल से छुट्टी हो बेटी को लेकर यहाँ आना और नाम शुद्ध करवाना उसका, क्योंकि उसका नाम खंडित है। तो मुझे तो अब परिवार में कोई ले जाने वाले नहीं थे, मैंने परमात्मा जी से ही अरदास की, गुरु जी से, Sant rampal ji महाराज जी से कि आप ही अच्छे करने वाले हो तो बुलाने वाले भी आप ही हो। मुझे दस दिन का उन्होंने ट्रीटमेंट दिया था जब हॉस्पिटल से छुट्टी हुई, और दसवें दिन जब हॉस्पिटल में वापस गई चेकअप करवाने के लिए तो एक बार उन्होंने मेरी पूरी जांच की और ये देखना चाहा कि दस दिन में इसमें कितना फ़र्क आया है। वो आठ दिन का ट्रीटमेंट था, आठवें दिन में चली गई चौथराम हॉस्पिटल वापस। जब उन्होंने मेरी जांच की और नौवें दिन, अगले ही दिन मेरी रिपोर्ट आई, मेरे हस्बैंड गए रिपोर्ट लेने, उन तो डॉक्टर उसने सारी रिपोर्ट देखकर बोलता है नील नील नील, मतलब इसने पॉइजन लेने से पहले ये जितनी स्वस्थ थी उतनी स्वस्थ आज है, ये ऑल इंडिया में कहीं भी जा सकती है। तो पर Sant rampal ji महाराज की दया से दसवें दिन ही मैं बरवाला आश्रम में चली गई। Sant rampal ji महाराज जी ने मुझे ये जीवन दान दिया है और उन्हीं की कृपा से आज मैं यहाँ खड़ी हूँ और ये बोल रही हूँ। एक आध्यात्मिक लाभ मुझे ये हुआ कि जब बरवाला कांड हुआ था उसके बाद एक बार और विरोध मेरा हुआ था, तो मैं दस महीने अपने मायके चली गई थी। तब उस दिन उनतीस मार्च की बात है दो हज़ार पंद्रह की, तब मैंने प्रणाम किया गुरुजी को, मैंने Sant rampal ji महाराज को कि मुझे ये यहाँ के सुख नहीं चाहिए पर मुझे मोक्ष ज़रूर चाहिए। उसी रात को रोते रोते मैं सो गई। Sant rampal ji महाराज आए और उन्होंने मेरे सिर पर हाथ रखा और उनके गले में सफ़ेद रुमाल था, उससे मेरे आंसू पोंछे और कहा बेटा तेरा मोक्ष तो पक्का है, तू टेंशन मत ले, और मैं दो घंटे की छुट्टी लेकर आया हूँ जेल से तेरे लिए, मुझे अब वापस जाना है। और Sant rampal ji महाराज वहाँ जेल में होते हुए भी अपनी आत्मा के लिए छुट्टी लेकर आए और मुझे आशीर्वाद देकर गए।
बहन जी, जैसा कि आपने बताया कि Sant rampal ji महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको शारीरिक आध्यात्मिक लाभ मिले, आपको Sant rampal ji महाराज ने जीवन दान भी दिया, तो जो समाज आज आपको सुन रहा है उनको आप क्या संदेश देना चाहेंगी?
जी, मैं संदेश तो नहीं दे सकती पर प्रार्थना कर सकती हूँ कि परमात्मा जी Sant rampal ji महाराज ही हैं पूर्ण परमात्मा, वो इस धरती पर आए हुए हैं, हम जैसों के दुख निवारण के लिए आए हुए हैं। तो यहाँ सभी जीव दुखी हैं, इसलिए Sant rampal ji महाराज की शरण में जाएं और अपना मोक्ष भी करवाएं और यहाँ के सुख भी पाएं और ऊपर के सुख भी पाएं।
धन्यवाद जी।
सत साहेब जी।